सलाम आदाब मैं अब्दुसमद व्योष 24 नियू से अभी मैं मौझूद हूँ दर्भंगा जिला के लवाम फुटबॉल गिराउंड पर आपको जानकारी के लिए बता दू कि आज का फाइनल मुकाबला लहरिया सराय वर्सेज शुभंकरपूर के बीच शुरू हुआ था जिसमें शुभंकरपूर ने शुरूआती दोर से गोल पर गोल मारते हुए साथ गोल लगातार मारा और दर्भंगा लहरिया सराय जीरो पर यहां पर लवाम पंचायत के मुख्या जी मैं उनसे थोड़ी सी बातशित करूंगा और जानने की कोशिश करूंगा कि कहीं न कहीं 20 साल से टूनामेंट नहीं हो रहाता किरकट तो हो रहाता लेकिन फुटबाल से बहुत दूर थे लोग सबसे पहले सर हमारे चैनल पर आपक नहीं के लिए बहुत बहुत शुक्ति लिया सरक कहना चाहेंगे जिस तरीका से शुभंकर पूर्ण ने बहुत रोमांचक जीत हासिल की है इस बारे में क्या कहना चाहें यह काफी अच्छी टीम थी सुरू से ही हम लोग देख रहे हैं काफी अच्छी लोगों का परफर में चला और इसका पूरे इलाके में मैसेज गिया कि लौम में फिर से मतलब फुटबॉल का गेम शुरू हुआ है और इससे भी अच्छे टीम उतारेंगे और सुभंकरपुर की टीम को मैं तहे दिल से बहुत-बहुत धन्य बात देना चाहते हूं जीत के लिए बहुत-बहुत ब तो आप मैं दूसरे पड़ाओ के और हूँ आपको बता दू कि जानकारी के लिए चमचमाती ही ट्रोफी आप देख सकते हैं और सुभंकरपुर के जो कैप्टन हैं उनके हाथों में हैं मैं उनसे थोड़ी सी बाच्चत करूँगा और जानने की कोशिश करूँगा कि उनको आपका स्वागत परिश्यति अनिवाद मीठू सणी क्या पलानी चल लही थी जिस तरीका से आप लोग ने साथ को लगातार मारा था कहीं न कहीं दर्शकों में खलवली सी मच गई थी क्या खाके आए होगे जिस तरीका से एस्टॉंग मेंड आप देखा रहे थे जिस तरीक आप देख सकते हैं शुभंकरपूर के कैप्टन बहुत ज्यादे खुश है और कहीं न कहीं उनका कहना यही है जो आप लोग खाते हैं वही खाते हैं लेकिन जिस तरीका से यहां पर रोमांचिक जीत हासिल किया काबले तारीफ है तो मैं आपको यह दिखा रहा हूं दर्भ